Hello, welcome to education therapy. बच्चों, यहाँ पर आज हम उत्तर प्रदेश बोर्ड कक्षा छः विषय विज्ञान में पाठ चौदह पढ़ेंगे, जिसका नाम है प्रकाश यानी light. तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। साथ साथ आप अगर Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो इस लिंक के द्वारा आप Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, और Facebook पे फॉलो करना चाहते हैं यानी Facebook पेज को अगर फॉलो करना चाहते हैं तो इस लिंक के द्वारा आप फॉलो कर सकते हैं। साथ साथ Telegram चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि जितने भी पीडीएफ फाइल्स हैं जो भी हम पढ़ रहे हैं वो सभी चीज़ों के पीडीएफ फाइल आपको Telegram चैनल पे मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पाठ का नाम है प्रकाश, इकाई चौदह। कौन कौन से मुख्य बिंदु हमें इस पाठ में पढ़ने हैं, सबसे पहले हम वो जान लेते हैं। तो इस पाठ में हमें पढ़ना है प्रकाश के स्रोत एवं उसकी विशेषताएं, प्राकृतिक एवं मानव निर्मित प्रकाश स्रोत, दीप्त एवं अदीप्त वस्तुएं, प्रकाश का संचरण, पारदर्शी अपारदर्शी एवं पारभासी वस्तुएं क्या होती हैं ये जानेंगे। और आखिरी में हम जानेंगे छाया, परछाया एवं उपछाया क्या होती है, साथ साथ सूर्य ग्रहण क्या होता है, कैसे होता है, और चंद्र ग्रहण के बारे में भी हम यहाँ जानेंगे। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं पाठ का नाम है प्रकाश। तो प्रकाश, प्रकाश क्या होता है? देखिए, प्रकाश एक ऊर्जा है, ठीक है। प्रकाश क्या है? एक ऊर्जा है, और ये एक ऐसी ऊर्जा है जिसके द्वारा हम वस्तुओं को देख पाते हैं। ठीक, कोई भी वस्तु हमें क्यों दिखाई देती है? क्योंकि प्रकाश मौजूद होता है, प्रकाश वहां पे उपलब्ध होती है, इसलिए दिखाई देता है। वो प्रकाश किसी भी तरीके से हमें प्राप्त हो रही हो, चाहे सूरज के द्वारा मिल रही हो, चाहे टॉर्च की light के द्वारा मिल रही हो, चाहे मोबाइल स्क्रीन की light के द्वारा मिल रही हो, चाहे सीएफएल जल रहा हो या आपकी एलईडी बल्ब जल रही हो, यानी किसी भी माध्यम से, चाहे मोमबत्ती हो, चाहे अगरबत्ती हो, किसी भी माध्यम से, तो किसी भी माध्यम से अगर हमें प्रकाश मिल रहा है तो हम वस्तुओं को देख पाएंगे। ठीक है। अब खुद से सोचिए, आप आप जब अंधेरे कमरे में रहते हैं जहाँ पे प्रकाश ना पहुँच रहा हो, रात में हो, आप एक कमरे में बैठे हो और light भी बंद कर दें, तो क्या आपको कोई चीज़ दिखाई देती है? कोई वस्तु दिखाई देती है? नहीं दिखाई देती। क्यों? क्योंकि वहाँ पे प्रकाश उपलब्ध नहीं है, प्रकाश मौजूद नहीं है। लेकिन जब सुबह होती है धीरे धीरे, या हम light जला देते हैं कमरे में, तो क्या होता है, हमें वस्तुएं दिखने लगती हैं। वहाँ पे क्या हो गया, प्रकाश ऊर्जा हमें मिलने लगी, हमारी आंखों को प्रकाश ऊर्जा मिलने लगी, जिसके कारण हमारी आंखें वस्तुओं को देख पाती हैं।
यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है? तो ये वस्तुओं पे जब प्रकाश की light पड़ती है तो प्रकाश उस वस्तु से कुछ जो प्रकाश की light है वो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों पे पड़ती है, उस वजह से हम वस्तुओं को देख पाते हैं। ठीक है, कारण तो ये है, लेकिन मेन चीज़ क्या है कि प्रकाश की वजह से ही हम देख पाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या जाना, प्रकाश क्या है, एक प्रकार की ऊर्जा है। ठीक है, देखिए किसी सामांगी पारदर्शी माध्यम में प्रकाश के गमन पथ को प्रकाश की किरण कहते हैं। कोई सामांगी माध्यम है, ठीक है, जैसे कांच हो गया, आपका वायु हो गया, ये सब क्या है, सामांगी माध्यम है। तो इसमें अगर प्रकाश का गमन हो रहा है, प्रकाश किसी पथ पे चल रहा है, तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश की किरण कहते हैं। आते हैं प्रकाश के स्रोत एवं उनकी विशेषताएं। प्रकाश के स्रोत क्या है? देखिए स्रोत का मतलब क्या होता है, स्रोत का मतलब होता है किसी चीज का उद्गम। स्रोत का मतलब कि किस कोई भी चीज का उद्गम कहाँ से हो रहा है, किस जगह से हो रहा है, उसे हम स्रोत कहते हैं। अब यहाँ पे कहा जा रहा है प्रकाश का स्रोत, यानी कह रहा है कि प्रकाश के स्रोत यानी प्रकाश जो है वो उसके उद्गम का स्थान क्या है, उद्गम की जगह क्या है, या उद्गम का डिवाइस क्या है, यंत्र क्या है, ठीक है, उसको हम स्रोत कह रहे हैं। अब यहाँ पे हम बात करें तो प्रकाश के उद्गम या प्रकाश स्रोत दो तरह के होते हैं। एक तो प्राकृतिक प्रकाश स्रोत होता है, एक कृत्रिम प्रकाश स्रोत या जिसको हम मानव निर्मित प्रकाश स्रोत भी कहते हैं। तो दो तरह के प्रकाश स्रोत हो गए। अब प्राकृतिक की अगर हम बात करें, देखिए प्राकृतिक स्रोत की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमारा जैसे सूर्य हो गया, ठीक है, यानी जो ऐसे प्राकृतिक या ऐसे प्रकाश स्रोत जो प्रकृति के द्वारा बनाए गए हों, ठीक है, ऐसे प्रकाश स्रोत जो प्रकृति के द्वारा बनाए गए हों उन्हें हम प्राकृतिक प्रकाश स्रोत कहते हैं। जैसे सूर्य हो गया, तारे हो गए, ये सब क्या है, प्राकृतिक प्रकाश स्रोत में आते हैं ये, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो तारे हैं, सूर्य, सूर्य क्या है, सूर्य एक प्रकार का तारा है। ऐसे बहुत से तारे हमारे इस ब्रह्मांड में मौजूद हैं जो हमारे सूर्य से भी बड़े हैं, लेकिन वो हमें छोटे क्यों दिखाई देते हैं? क्योंकि वो हमारी पृथ्वी से बहुत दूर है। दूर मतलब सूर्य की जितनी दूरी है उससे भी बहुत दूर है, ठीक है, बहुत दूर कहा जाता है। तो उनकी दूरी इतनी है कि हमें वस्तुएं या वो तारे जो हैं वो छोटे दिखाई देते हैं। अगर सूर्य की दूरी की बात करें तो सूर्य पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है, ठीक है, कितना, 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। तो सूर्य क्या है, एक तरह का प्राकृतिक स्रोत। ऐसे ही अगर प्राकृतिक स्रोत की बात करें तो जुगनू हो गया, समुद्री मछली, कुछ सारी नहीं, कुछ समुद्री मछली हैं जो प्रकाश उत्पन्न करती हैं। तो ये सब क्या है, ये प्राकृतिक स्रोत में आते हैं, ठीक है।
अब आते हैं मानव निर्मित स्रोत। मानव निर्मित स्रोत की अगर बात करें तो मानव के द्वारा बनाया गया कोई भी स्रोत जिससे प्रकाश उत्पन्न होता है उसे हम मानव निर्मित स्रोत या कृत्रिम स्रोत कहते हैं। ठीक है, जैसे बल्ब हो गया आपका, एलईडी बल्ब हो गया, लालटेन हो गया, टॉर्च हो गया, मोमबत्ती हो गया, ये सब क्या है? ये सब मानव निर्मित प्राकृतिक स्रोत हैं। ठीक है, ऐसे ही आप देखेंगे यहाँ पे विद्युत bulb, tubelight, CFL, LED bulb, ये सभी उसमें आते हैं। ऐसे ही आप देखेंगे तो मोमबत्ती, मिट्टी का तेल से जो दीपक जलता है, ये सब क्या है? ये सारी चीज़ें मानव निर्मित प्रकाश स्रोत में आती हैं। लेकिन इससे दिक्कत क्या है, मोमबत्ती, मिट्टी के तेल के जो दीपक होते हैं इनसे वातावरण प्रदूषित होता है। सीएफएल, एलईडी ये सब क्या करते हैं, इनसे प्रकाश तो हमें मिलता है, लेकिन विद्युत बल्ब की तुलना में अगर हम कहें तो सीएफएल और एलईडी जो है वो विद्युत की खपत कम करते हैं, विद्युत का व्यय कम करते हैं, विद्युत कम खर्च करते हैं और प्रकाश भी हमें भरपूर देते हैं। ठीक है, चलिए तो ये हो गया। अब आते हैं दीप्त एवं अदीप्त वस्तुएं। दीप्त एवं अदीप्त वस्तुएं क्या होती हैं? देखिए, वे वस्तुएं जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करती हैं उन्हें दीप्त वस्तुएं कहते हैं। जैसे, जैसे क्या है, जलती हुई मोमबत्ती। मोमबत्ती को अगर एक बार आप जला देते हैं तो क्या होता है, मोमबत्ती जलती रहती है, जलती रहती है जब तक उसका मोम खत्म नहीं हो जाता। तो जलती हुई मोमबत्ती क्या हो गई, वो ऐसी वस्तु है जिसको हम दीप्त वस्तु कहते हैं। ठीक है, ऐसे उदाहरण में आप देखेंगे तो सूर्य हो गया, तारे, लैंप, विद्युत bulb, tubelight, CFL, LED, ये सब क्या है, ये सब दीप्त वस्तुओं में आते हैं। तो ध्यान से, हर वो वस्तु जो स्वयं से प्रकाश उत्पन्न कर पाए उसे हम कहेंगे दीप्त वस्तुएँ। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें तो ऐसी वस्तुएँ जो स्वयं से प्रकाश उत्पन्न नहीं कर पाती उन्हें हम अदीप्त वस्तुएँ कहते हैं। जैसे मेज, कुर्सी, चारपाई। ठीक है, ये प्रकाश नहीं उत्पन्न कर सकती खुद से। पुस्तक, ऐसे ही चंद्रमा हो गया, दर्पण हो गया, ये सब क्या है, ये अदीप्त वस्तुएँ हैं। अब आप तो कहोगे सर रात में चंद्रमा तो चमकता है। बेटा वो क्या है ना, रात में चंद्रमा चमकता जरूर है, पर उसके चमकने का जो कारण है वो है सूरज। सूरज के प्रकाश के कारण ही चंद्रमा चमकता है। ठीक है, चंद्रमा के पास अपनी कोई प्रकाशीय ऊर्जा नहीं है, वो सूरज की ऊर्जा प्राप्त करके ही चमकता है, इसलिए चंद्रमा को हम अदीप्त वस्तु कहते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पर प्रकाश का संचरण। देखिए, प्रकाश का संचरण क्या है? देखिए, प्रकाश का संचरण का मतलब क्या है? प्रकाश चलती कैसे है, ठीक है। तो प्रकाश एक सीधी रेखा में चलती है, ये एक सीधा सा गमन पथ है प्रकाश का, ठीक है। प्रकाश के बारे में जान लीजिए, प्रकाश क्या है? प्रकाश एक सीधी रेखा में चलती है और प्रकाश उत्पन्न करने का जो स्रोत है वो अपने चारों दिशाओं में प्रकाश को उत्पन्न करता है, ठीक है। उत्पन्न करने का मतलब चारों दिशाओं में ही प्रकाश को फैलाता है। ऐसा ही नहीं, ऐसा नहीं है कि प्रकाश सिर्फ एक ही दिशा में फैलाएगा। जिस जगह से प्रकाश उत्पन्न हो रहा है वहाँ पे चारों दिशाओं में ही प्रकाश फैलेगा, ठीक है, सभी दिशाओं में फैलता है। और प्रकाश क्या करता है? एक सीधी रेखा में चलता है, ठीक है। तो ये आप जान गए प्रकाश क्या है, एक सीधी रेखा में चलता है। तो अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो आप जान गए कि प्रकाश का संचरण पथ क्या है, वो आप जान गए, और प्रकाश चारों दिशाओं में जो है समान प्रकाश को फैलाता है। अब इसका प्रयोग करके यहाँ पे दिखाया गया है, बट आप समझ गए। जैसे देखिए, इसके प्रयोग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक मोमबत्ती जलाई गई है और यहाँ पे कुछ दफ्ती लगा दी गई है जिसमें एक सीधी रेखा में छेद है। तो जब ये ये सारे छेद एक सीधी रेखा में रहते हैं तो इस व्यक्ति को यहाँ पे, इस लड़की को यहाँ पे प्रकाश दिखाई देता है। लेकिन अगर हम एक दफ्ती भी खिसका दें तो क्या होगा, ये प्रकाश इसको नहीं दिखाई देगा। तो इससे क्या पता चला कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है। तो ये एक तरीका है प्रयोग करने का। अब देखिए कुछ मुख्य चीज़ें और जान लेते हैं यहाँ पे। जैसे देखिए, निर्वात में प्रकाश की जो चाल है वो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है। अब देखिए निर्वात, निर्वात क्या होता है? निर्वात को इंग्लिश में वैक्यूम कहते हैं। जैसे देखिए, पृथ्वी पे हमारा वायुमंडल है, तो पृथ्वी पे जो वायुमंडल है वो हमारी पृथ्वी ऐसे है, तो पृथ्वी की सतह पे ही हम लोग रहते हैं। तो इस सतह से लगभग 25 से 40 किलोमीटर के रेंज में ये माना जाता है कि हमारा जो वायुमंडल है वो है, ठीक है। यानी ये पूरे एक हवा के गोले की तरह बंद है हमारा पृथ्वी, ठीक है। लेकिन इसके बाहर का जो अंतरिक्ष है वो क्या है, वो वहाँ पे कोई माध्यम नहीं है, ना हवा है, ना पानी है, ना कुछ है, ठीक है। तो वो निर्वात है, उसको हम क्या कहते हैं, निर्वात। जहाँ हवा मौजूद नहीं होती उस जगह को हम निर्वात कहते हैं।
तो अंतरिक्ष में सूरज से पृथ्वी के बीच में बहुत सारी दूरी लगभग निर्वात ही है। तो इससे एक चीज़ और पता चला कि निर्वात में यानी प्रकाश को गमन करने के लिए, चलने के लिए किसी माध्यम की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो निर्वात में भी चलता है। ठीक है, ये प्रकाश की खासियत है। स्पीड आपने देखी, स्पीड क्या है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। प्रकाश की जो चाल है वो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ये चलता है, यानी एक सेकंड में तीन लाख किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है प्रकाश। ठीक है, इसके बाद सूर्य से पृथ्वी तक जो प्रकाश आता है उसको पृथ्वी तक पहुंचने में 500 सेकंड लगते हैं। कितने? 500 सेकंड लगते हैं। किसी अन्य पारदर्शी माध्यम में प्रकाश की चाल निर्वात में प्रकाश की चाल से कम होती है। अब देखिए, सबसे ज़्यादा तेज प्रकाश चलता है निर्वात में, लेकिन और किसी माध्यम की अगर हम बात करें तो उस माध्यम में निर्वात की तुलना में प्रकाश की चाल कुछ कम हो जाती है। ठीक है, बस इतना ही फर्क पड़ता है। और अब तक मापी गई सभी चाल में, सभी स्पीड में, किसी भी वस्तु की स्पीड में जो प्रकाश की चाल है वो सबसे तेज है। इससे तेज अभी तक मापी गई कोई भी चाल नहीं है। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे 500 सेकंड दिया हुआ है। 500 सेकंड को अगर आप मिनट में बदलना चाहते हैं तो आप इसको 60 से भाग कर देंगे। मैंने सिर्फ इतना बता दिया, बट मैं ये चाहता हूँ कि आप भाग करके मुझे ये बताइए 500 को जब हम 60 से भाग करेंगे तो कितना आएगा, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। ठीक है, और कोशिश करिएगा ये 500 सेकंड है तो हम इसको मिनट में बदल रहे हैं। ठीक है, अगर मिनट में बदलेंगे तो कितने मिनट आएगा, कितने सेकंड आएगा, इस तरह से मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हमें जानना है पारदर्शी क्या होता है, अपारदर्शी क्या होता है, पारभासी क्या होता है। देखिए पारदर्शी क्या होता है, ऐसी वस्तुएं जिनसे होकर प्रकाश आर पार निकल जाता है उन्हें हम पारदर्शी कहते हैं, यानी ट्रांसपेरेंट कहते हैं। उदाहरण में कांच, स्वच्छ कांच, स्वच्छ जल, ग्लिसरीन। ठीक है, स्वच्छ ग्लिसरीन कह सकते हैं। यानी जो हमारा कांच होता है पारदर्शी कांच, उससे प्रकाश क्या होता है, आर पार हो जाता है। इसीलिए हम इस कांच को या पारदर्शी जो कांच होता है उसे हम पारदर्शी कांच कहते हैं, ट्रांसपेरेंट ग्लास कहते हैं। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें पारभासी की, तो ऐसी वस्तुएं जिनसे होकर प्रकाश का केवल आंशिक भाग बाहर निकलता है उन्हें पारभासी कहते हैं, ट्रांसलू ट्रांसलूसेंट कहते हैं उसे। ठीक है, जैसे ट्रेसिंग पेपर हो गया, घिसा हुआ कांच हो गया, तेल लगा हुआ कागज हो गया। तो क्या आपने देखा है कि तेल लगा हुआ कागज होता है तो उसको सूरज की रोशनी के सामने करिए तो सूरज की पूरी रोशनी आपको नहीं दिखाई पड़ेगी, उसमें थोड़ी बहुत ही रोशनी आती हुई दिखाई देती है।
तो उसे ही हम पारभासी कहते हैं। और आखिरी आता है हमारा अपारदर्शी। तो ऐसी वस्तुएं जिनसे होकर प्रकाश बिल्कुल नहीं निकल पाता या बिल्कुल पार नहीं जा पाता, उसे हम अपारदर्शी कहते हैं, ओपाक्यूब कहते हैं जिसे हम। जैसे दफ्ती का टुकड़ा, लकड़ी का टुकड़ा, धातु की चादर, दर्पण, ठीक है। तो ये सब क्या है? कोटी कोटेड दर्पण जिसमें हम अपना चेहरा देखते हैं, आर पार ना जा सके उसको हम अपारदर्शी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा तीन चीज़ें होती हैं, पारदर्शी, पारभासी और अपारदर्शी। तीन चीज़ें हो गई, तीनों चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब आते हैं हम अगले टॉपिक पे, छाया, प्रच्छाया और उपछाया। क्या होती हैं ये चीज़ें? देखिए छाया क्या होती है? छाया को हम क्या कहते हैं? परछाई, जिसको हम क्या कहते हैं? परछाई। आपने सुना होगा या कहीं ना कहीं तो बोलचाल की भाषा में आपने इस्तेमाल किया ही होगा, परछाई जिसे कहते हैं। तो परछाई को ही हम छाया कहते हैं। और परछाई कब बनती है? जैसे आप देखिए, आप देखते होंगे कि जब आप दिन के टाइम में या सूरज जब निकल जाता है तो उस टाइम में जब आप चलते हैं तो आपके शरीर की परछाई धरती पर बनती है। आप अगर खड़े हैं कहीं चल रहे हैं तो वहाँ आपके शरीर की परछाई ज़मीन पर कहीं बनती है। तो ये जो चीज़ बनती है काली आकृति ब्लैक कलर की, ये क्या है? यही इसी को हम परछाई कहते हैं, छाया कहते हैं, ठीक है। अब आप कहेंगे प्रच्छाया और उपछाया क्या होता है? देखिए दो तरह के प्रकाश स्रोत होते हैं, ये आपने ऊपर देखा। अब उसी में से अगर हम बात करें तो एक बिंदु प्रकाश स्रोत होता है, जैसे लेजर light होती है ना आपकी, लेजर light. तो लेजर light क्या होती है? पॉइंटेड होती है एकदम एकदम कहीं भी आप पॉइंट करेंगे तो उससे बिंदु की तरह ही दिखाई देगा, ऐसे बिंदु की तरह ही, ठीक है। लेकिन आपने घर पे टॉर्च का भी इस्तेमाल किया होगा तो आपने देखा होगा कि टॉर्च का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी light बहुत बड़े एरिया में आती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा एरिया में दिखाई देती है। तो ऐसे प्रकाश स्रोत को हम क्या कहते हैं? विस्तारित स्रोत कहते हैं। तो जब प्रकाश के किसी विस्तारित स्रोत से अपारदर्शी वस्तु की छाया बनती है तब यह छाया एक समान काली नहीं होती। इस छाया में दो भाग होते हैं, एक होता है हमारा मध्य भाग जो अधिक काला होता है, इसी भाग को हम क्या कहते हैं? प्रच्छाया कहते हैं। और एक भाग होता है जो प्रच्छाया के चारों तरफ होता है, जिसे हम, जो हमें कम काला भाग दिखाई देता है, उस कम काले भाग को हम क्या कहते हैं? उपछाया कहते हैं, ठीक है। तो ये अंतर है छाया प्रच्छाया।
तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल से ये समझ लेते हैं एक बार कि जो प्रच्छाया या उपछाया बनती है वो कैसी होती है। तो टॉर्च यहाँ पे जल रहा है, आप देखेंगे यहाँ पे टॉर्च जल रहा है, तो टॉर्च से रोशनी निकल रही है और उस रोशनी के बीच में हमने एक बॉल रख दिया है। तो गेंद रखने के कारण यहाँ पर यहाँ पे कुछ परछाइयाँ बन रही हैं। तो ये जो बीच का एरिया है यहाँ पे परछाई बहुत ज़्यादा काली बन रही है और यहाँ से जो किनारे किनारे परछाई बन रही है, ये वाला हिस्सा जो है दोनों ओर, ये बीच वाले काली परछाई से थोड़ी सी हल्की परछाई है। तो इस हिस्से को हम कहते हैं उपछाया और बीच वाले हिस्से को कहते हैं प्रच्छाया। तो ये प्रच्छाया हो गया और ये क्या हो गया, ये उपछाया हो गया किनारे वाला। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो प्रच्छाया है इसको उम्बरा कहते हैं और यहाँ पे उपछाया, देखिए यहाँ पे और प्रच्छाया लिख गया, ये उपछाया है, ठीक है, उपछाया है ये। तो उपछाया को हम क्या कहते हैं इंग्लिश में, पेनुम्ब्रा कहते हैं, ठीक है, उपछाया को हम पेनुम्ब्रा कहते हैं। अब ये चीज़ अच्छे से कहाँ पे घटित होती है ये यहाँ पे आगे हम जानेंगे। ये अच्छे से जो घटित होती है ये हमें ग्रहण में दिखाई देता है। ग्रहण कौन-कौन से ग्रहण? सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में। तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में हम देख लेते हैं। तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की बात करें तो अच्छा, पहले ग्रहण क्या होता है? ठीक है, सूर्य क्या है? प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत है। अब ग्रहण तब लगता है जब सूर्य का प्रकाश या तो पृथ्वी पे ना पहुंचे या सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पे ना पहुंचे। अगर ऐसी कोई स्थिति आती है तो किसी ना किसी प्रकार का ग्रहण लगेगा। अब देखिए, जब सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पे नहीं पहुंचेगा तो सूर्य ग्रहण लगेगा, और जब सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पे नहीं पहुंचेगा तो चंद्र ग्रहण लगेगा। ठीक है, बस इतना आप ध्यान रखिए। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पे नहीं पहुंचेगा तो सूर्य ग्रहण, सूर्य का प्रकाश जब चंद्रमा पे नहीं पहुंचेगा तो चंद्र ग्रहण। देखिए कैसे, यहाँ पे लिखा है ना, देखिए सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य जब चंद्रमा आता है तो सूर्य, ये हो गया सूर्य, ये हो गई हमारी पृथ्वी, ठीक है, इसके मध्य क्या आ गया? चंद्रमा, छोटा सा हमारा चंद्रमा आ गया। तो इससे क्या होगा, सूर्य का प्रकाश चंद्रमा से जब टकराएगा तो कुछ हिस्से, पृथ्वी के कुछ हिस्से में light नहीं पहुंचेगी, प्रकाश नहीं पहुंचेगा। यानी तो पृथ्वी पे क्या हुआ, प्रकाश नहीं पहुंच रहा है, तो कौन सा ग्रहण हुआ, सूर्य ग्रहण। ऐसे ही जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो पृथ्वी बीच में आने के कारण चंद्रमा पर प्रकाश नहीं पहुंचता और चंद्र ग्रहण हो जाता है। तो यहाँ पे आते हैं, थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं सूर्य ग्रहण। देखिए, ये हमारा सूर्य है और यहाँ पे हमारा चंद्रमा है और ये हमारी पृथ्वी है। तो सूर्य से प्रकाश आया तो चंद्रमा से लड़ा, मतलब इस तरह से यहाँ पे एक बिंदु ऐसा बना जहाँ पे पृथ्वी पे प्रकाश नहीं पहुंच रहा है। वो कौन सी बिंदु है? वो दूसरी वाली। देखिए तीन बिंदु बनाए गए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। तो दूसरे वाले बिंदु पे प्रकाश नहीं पहुंच रहा है। तो जो सेकंड वाला बिंदु है उसको हम कहते हैं, इस घटना को हम पूर्ण सूर्य ग्रहण कहते हैं, इंग्लिश में टोटल सोलर इक्लिप्स बोलते हैं इसको, ठीक है, टोटल सोलर इक्लिप्स कहते हैं। कौन सा बिंदु? जो सेकंड वाला पॉइंट है, ये जो सेकंड वाला बिंदु है ये है हमारा टोटल सोलर इक्लिप्स बोलते हैं इसको, ठीक है। अब ये जो हिस्सा है पहले और दूसरे के बीच का जो हिस्सा है और दूसरे और तीसरे के बीच का जो हिस्सा है, ये क्या है? इस हिस्से में ही हमारी बनती है क्या? उपछाया, ठीक है। इस हिस्से में हमारी बनती है उपछाया, यानी एक से दूसरा और दूसरे से तीसरे के आ, तीसरे के बीच का जो स्थान है उसको हम कहते हैं उपछाया, जिसको हम पेनुम्ब्रा कहते हैं। ऊपर मैंने सही करा दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपने देख लिया कि जब सूर्य ग्रहण लगता है तो किस तरह से छाया और उपछाया बनती है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये जो दो स्थान है, ये जो दोनों स्थान हैं, इन स्थानों पर खंड या आंशिक सूर्य ग्रहण दिखाई देता है। तो खंड या आंशिक सूर्य ग्रहण कहते हैं जिसे, यानी जहाँ पे पूरी तरह से जो है जो छाया बनती है वो काली नहीं होती, ठीक है। जो ब्लैक छाया है, एकदम काली छाया, उससे हल्की होती है, तो उसे ही खंड या आंशिक सूर्य ग्रहण कहते हैं। यहाँ पे सूर्य ग्रहण जो होता है वो अमावस्या के दिन होता है, ये आप ध्यान रखिएगा। और चेतावनी ये है कि सूर्य ग्रहण को कभी नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए, उससे हमारी आंखों, अगर हम ऐसा करते हैं तो उससे हमारी आंखें क्षतिग्रस्त हो सकती हैं, हमें हमारी आंखों को परेशानियां हो सकती हैं, ठीक है। तो इसलिए कभी भी सूर्य ग्रहण को एकदम नॉर्मल आंखों से नहीं देखना चाहिए। उसके लिए स्पेशल चश्मे आते हैं जिसके, जिसको लगा के आप सूर्य ग्रहण देख सकते हैं, या पानी, साफ पानी रख लीजिए, पानी में उसका प्रतिबिंब बनेगा, उस प्रतिबिंब को आप देखिए तो उससे आपकी आंखें सुरक्षित रहेंगी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे एक चीज़ दिया गया है, इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए, 24 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे तथा 11 अगस्त 1999 को भारत के कुछ भागों में पूर्ण सूर्य ग्रहण दिखाई दिया था, ठीक है। इस समय भारत में हमारे ये जो पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है, टोटल सोलर इक्लिप्स, ये दिखाई दिया था। ये कुछ डायमंड रिंग की तरह इस तरह से दिखाई देता है, ठीक है।
अब आते हैं हम चंद्र ग्रहण पे, ठीक है। चंद्र ग्रहण कैसे होता है देखिए, तो सूर्य है हमारा, ये सूर्य है, अब ये है हमारा चंद्रमा, ठीक है, ये है चंद्रमा, इसके बीच में आ गया हमारी पृथ्वी। तो अब ऐसे ही यहाँ पे चंद्रमा पे क्या हो रहा है, प्रकाश नहीं पहुंच रहा है, ठीक है। तो प्रकाश नहीं पहुंच रहा है तो कुछ हिस्सा क्या हो गया चंद्रमा का, एकदम ब्लैक हो गया, और लेकिन प्रच्छाया, सॉरी प्रच्छाया वाला हिस्सा ब्लैक हो गया, और जो उपछाया वाला हिस्सा है, उपछाया वाला हिस्सा है वो कुछ कम ब्लैक हुआ, ठीक है, आधा आधा ब्लैक रह गया। तो प्रच्छाया क्या हुआ, टोटल ब्लैक, और जो उपछाया है वो पूरा काला नहीं होता। तो यहां पर आप देखेंगे इसी के कारण जब पृथ्वी बीच में आ जाती है सूर्य और चंद्रमा के, तो क्या लग जाता है हमारा फलस्वरूप चंद्र ग्रहण लग जाता है, ठीक है। तो यही कारण है चंद्र ग्रहण होने का। अब यहाँ पे जो उपछाया वाला भाग होता है ये हमारा खंड चंद्र ग्रहण या आंशिक चंद्र ग्रहण कहलाता है, और चंद्र ग्रहण जो होता है ये पूर्णिमा को लगता है। एक चीज़ और ध्यान रखेंगे कि ये जो ग्रहण होते हैं, सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण, जरूरी नहीं है ये, जरूरी नहीं क्या ये हम कभी भी हमेशा हर पूर्णिमा और हर अमावस्या को नहीं लगते। क्यों? इसका कारण है चंद्रमा तथा पृथ्वी के जो परिक्रमण तल हैं, प्लेन ऑफ रिवोल्यूशन जिसको बोलते हैं तल, ठीक है, जिस तल पे वो परिक्रमा करते हैं, वो एक दूसरे से कुछ झुके हुए हैं। मतलब जो चंद्रमा है वो कुछ अलग सा झुका हुआ है, पृथ्वी हमारी कुछ अलग सी झुकी हुई है, ठीक है। तो ये एक तल में झुके हुए नहीं है, एक तल में नहीं है, इसलिए क्या होता है ना, इसलिए प्रत्येक पूर्णिमा या अमावस्या को सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा के केंद्र के एक सीध पर नहीं होते। तो हर ऐसा तो अगर कोई कहता है कि हर अमावस्या या पूर्णिमा को ग्रहण लगता है तो आप कहेंगे नहीं, हर अमावस्या या पूर्णिमा को ग्रहण नहीं लगता, कभी-कभी लगता है, या किसी-किसी अमावस्या या पूर्णिमा को ग्रहण लगता है। पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण होता है और अमावस्या को सूर्य ग्रहण होता है। तो यहाँ पे मुख्य चीज़ें हम सारी पढ़ चुके हैं। यहाँ पे एक बार हम चीज़ों को रिवाइज कर लेते हैं, जो जो चीज़ें हमने इस पाठ में पढ़ी है। तो देखिए क्या पढ़ा हमने, प्रकाश एक ऊर्जा है, सूर्य एवं तारे प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत हैं, विद्युत बल्ब, टार्च, मोमबत्ती आदि मानव निर्मित प्रकाश स्रोत हैं या कृत्रिम स्रोत हैं। प्रकाश सदैव सीधी रेखा में चलता है। जिन वस्तुओं से प्रकाश गुजरता है उन्हें पारदर्शी वस्तु कहते हैं, जिन वस्तुओं से नहीं गुजर पाता उन्हें अपारदर्शी कहते हैं, और जिनसे आंशिक रूप से गुजरता है उन्हें हम पारभासी वस्तुएं कहते हैं। प्रकाश स्रोत के सामने किसी अपारदर्शी वस्तु के आने से वस्तु की छाया बनती है। छाया का मध्य भाग जो अधिक काला होता है उसे प्रच्छाया तथा कम काले भाग को जो काले भाग अधिक काले भाग के चारों तरफ बनता है उसे हम उपछाया कहते हैं या उपछाया कहलाता है। सूर्य ग्रहण में सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है।
और वहीं अगर हम बात करें तो ये अमावस्या के दिन पड़ता है, ठीक है। चंद्र ग्रहण में बात करें तो चंद्र ग्रहण तब होता है, कब होता है? जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है, ठीक है, पृथ्वी आ जाती है तो उसे हम चंद्र ग्रहण कहते हैं। और चंद्र ग्रहण सदैव पूर्णिमा के दिन पड़ता है, लेकिन हर अमावस्या या हर पूर्णिमा के दिन ग्रहण नहीं होता। तो यहाँ पे हमने चीज़ों को रिवाइज भी कर लिया मुख्य बिंदु को, और आपके अभ्यास प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो गए हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस पाठ को जितना भी मैंने पढ़ाया है आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आप इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को आसानी से हल कर पाएंगे। फिर भी कहीं कोई टॉपिक या कोई बिंदु, कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जो भी चीज़ें आपको समझ में नहीं आई हैं उस चीज़ को मैं दोबारा एक्सप्लेन करूं आपको और अच्छे से आपको चीज़ों को समझा सकूं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।